नमस्कार and welcome you all StudyIQ। मैं हूं PRASHANTDHAWAN और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। देखो, जब से यूक्रेन रशिया वॉर स्टार्ट हुई है, अब तो खैर इसको दो साल से ऊपर हो चुके हैं, भारत सरकार ने प्रीडोमिनेंटली जो एडवाइजरी दी, जो वार्निंग दी अपने सिटीजन्स को, वो थी यूक्रेन के बारे में कि यूक्रेन में चले जाना, रशिया बॉम्बिंग करता रहता है, सेफ्टी की यहाँ पर प्रॉब्लम आ सकती है। नाउ अब पहली बार हम देख रहे हैं कि सिंस यूक्रेन आज के समय रशिया के अंदर जा चुका है, यूक्रेन की सेना बताया जा रहा है अराउंड थाउजेंड किलोमीटर रशिया के अंदर जा चुकी है। इस वजह से अब भारत सरकार ने पहली बार यह कहना स्टार्ट कर दिया है कि रशिया की भी कुछ लोकेशंस है यूक्रेन बॉर्डर के पास, यहाँ पे आप मत जाइए, यहाँ पर खतरा हो सकता है। यहाँ पे आप देख पाओगे India issue safety advisory to nationals in three Russia regions. अब यहाँ पे आप कहोगे थ्री रीजन्स, समझाता हूं आपको। अभी आपको जो मैप दिखाऊंगा, जो वीडियोस दिखाऊंगा, शायद आप में से कई लोगों को काफी शॉकिंग लगे। ना यहाँ पे आप देख पाओगे ये यूक्रेन है, ये यहाँ पे है रशिया, ये kursk रीजन है रशिया का जो काफी न्यूज में है, और ये है belgorod. belgorod भी अब अचानक से न्यूज में आ चुका है। हुआ यहाँ पर क्या है कि kursk का जो ये एरिया है ना, येलो पार्ट, ये तो यूक्रेन कब्जा चुका है। यहाँ से ना यूक्रेन की आर्मी को हटा पाना रशिया के लिए बहुत ही जरा कठिन होने वाला है। अब अजीब बात देखिए, ये kursk के साथ एक और रीजन यहाँ पे है belgorod का। ये दोनों इलाके जो है ना यहाँ पर, यहाँ से रशिया ने अपने सत्तर हजार से लेकर अस्सी हजार लोगों को इवैक्यूएट कर दिया है, सबको निकाल दिया है। क्यों? क्योंकि यूक्रेन की जो आर्मी है अब इस तरफ बढ़ रही है और पॉसिबिलिटी है कि ये इलाके भी यूक्रेन कब्जा ले। और अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या स्थिति सच में इतनी सीरियस है, हाल ही में ना पुतिन की एक वीडियो लीक हुई है, आप ये वीडियो देख के सरप्राइज हो जाएंगे कि पुतिन कितने ज्यादा इरिटेटेड लग रहे हैं। ना इधर यहाँ पे आप देख पाओगे ये यहाँ पे है vladimir putin और ये यहाँ पे है kursk सरकार के एक ऑफिशियल। पुतिन ब्रीफिंग ले रहे हैं कि kursk में हो क्या रहा है। अब यहाँ पे आप देखोगे ये बोलना स्टार्ट करेंगे कि जी यूक्रेन की आर्मी इतनी विड्थ में चली गई है, इतनी डेप्थ में चली गई है, इतना एरिया उन्होंने कब्जा लिया है। और फिर पुतिन का रिस्पॉन्स देखना,
Время ситуация в регионе сложная.
ये कह रहे हैं सिचुएशन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, अट्ठाईस सेटलमेंट्स हैं, ये दुश्मन के कब्जे में आ चुकी हैं। और फिर ये आगे बताएंगे कि जो डेप्थ है इसकी ये बारह किलोमीटर है और विड्थ चालीस किलोमीटर है। और फिर ये सब सुनकर देखिए पुतिन गुस्सा हो जाएंगे। पुतिन कहेंगे सुनो यार सुनो, मिलिट्री डिपार्टमेंट तुमको बता देगा कि कितना विड्थ है, कितनी डेप्थ है, तुम बस जो सोशियो इकोनॉमिक इश्यूज है उस पर बात करो।
Это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина. Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
भाई को गुस्सा आ गया। वेल, अब यहाँ पे पुतिन क्लियरली अनॉयड दिख रहे थे। ये जो सिचुएशन है इतनी खराब कैसे हो गई कि इनके सामने इनके ही ऑफिशियल्स बता रहे हैं कि दुश्मन रशिया के काफ़ी डीप आ चुका है। और जो बाइडन ने भी इस सिचुएशन को देखकर यह कहा कि यूक्रेन का जो इनकर्शन है, जो यूक्रेन घुस चुका है ना रशिया में, ये एक बहुत ही बड़ा डायलामा क्रिएट कर देता है पुतिन के लिए। क्योंकि देखो यहाँ पे प्रॉब्लम यही आ रही है कि नीचे यहाँ पे आप देख रहे हो साउथ, यहाँ से यूक्रेन में एंट्री कर रहा है रशिया, ऊपर नॉर्थ से यूक्रेन रशिया में एंट्री कर रहा है। तो रशिया को अब लिटरली बहुत सारे सैनिक अपनी जो इन्वेजन वाली आर्मी है वहां से निकालकर डिफेंस की तरफ लगाने पड़ रहे हैं ताकि ये जो इलाके हैं ये तो बच जाए। और मैं आपको बता दूं, रशियन मिलिट्री ट्रेंचेस खोद रही है, वो मान के चल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा लंबी बैटल होगी, यहाँ से यूक्रेनियंस को हटा पाना it will not be easy whatsoever. और सिचुएशन इस वक्त रशिया यूक्रेन बॉर्डर के इन पास के इलाकों में कितनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख पाओगे ये यूक्रेन के सोल्जर्स हैं, ये सड़कों से और ज़्यादा भीतर रशिया के जा रहे हैं। पीछे से एक रशियन ड्रोन आता है और उसको ये शूट करते हैं। ये जो वीडियो है ये आप देखिए,
Расслабился, понял? Поначалу еще ловил моменты вот эти.
ये पीछे से आप देखोगे ड्रोन आएगा।
Ёб! Ёбаный в рот! Сука, нихуя он не наш! Блядь! Ёбаный в рот, нихуя не работает эта рэпка! Ты попал по нему? Да.
ये आम दृश्य है आज के समय kursk रीजन में, belgorod रीजन में। तो इसलिए भारत सरकार ने ये कहा है कि टेम्परेरीली इन रीजन से पीछे हट जाओ, क्योंकि कुछ पता नहीं है यहाँ पर यूक्रेन की सेना कितनी भीतर घुस जाएगी। और अभी तो देखिए यूक्रेन के जो एफ सिक्सटीन फाइटर जेट हैं ये भी एक्टिवेट नहीं हुए हैं। एक बार फाइटर जेट से भी अगर यूक्रेन ने बॉम्बिंग करनी स्टार्ट कर दी यहाँ पर, situation on the ground can change very fast. और अगर यहाँ पे आपका सवाल है कि इस सब के रिस्पॉन्स में रशिया क्या कर रहा है, रशिया देखिए अभी बना रहा है शेल्टर हाउसेस, क्योंकि जैसे जैसे यूक्रेन की सेना और भीतर जाएगी रशिया के, रशिया के जो नागरिक है वो वहां से भागेंगे, तो उनके लिए शेल्टर होम्स, टेंट्स वगैरह बनाना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बेसिकली रशियंस अपने ही देश में रेफ्यूजी जैसी लाइफ बता रहे हैं कई जगह पर। kursk और belgorod की तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। और ज़ेलेंस्की कह रहे हैं कि अभी तो देखिए रशिया की एयरफील्ड्स बहुत सारी इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दी है और डिस्ट्रॉय करेंगे। और रशिया देखो यूएन में जब गया इस इशू को लेकर के, देखिए गलत हो रहा है, हमें इन्वेड किया जा रहा है। ना मैं ये कहूंगा एक बार को यहाँ पे आप सोच सकते हैं कि रशिया क्या यूएन में जा रहा है, यूएन में क्या कुछ होने वाला है। देखो रशिया यहाँ पर ना ग्राउंड तैयार कर रहा है कि कल को अगर एक मिनी न्यूक्लियर बॉम्ब, एक स्मॉल स्केल न्यूक्लियर बॉम्ब इनको गिरना भी पड़े यूक्रेनियन फोर्सेस को डराने के लिए, तो उस केस में ये यूएन को बाकी देशों को बता दे। जब रशिया यूएन में लगातार स्पीच देना स्टार्ट कर दे और उसके बाद देखो हर कंट्री को रशिया की सरकार विद प्रूफ विद एविडेंस ये दिखाना स्टार्ट कर दे कि देखिए हमें इन्वेड किया जा रहा है, वी आर बीइंग इन्वेडेड, तब समझ लो रशिया न्यूक्लियर वेपन्स को यूज करने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि रशिया उससे पहले एक जस्टिफिकेशन बनाएगा कि we are being invaded. World war two के बाद से पहली बार है जब रशियन धरती पर दुश्मन घुस चुका है, हमें कुछ ना कुछ करना होगा खुद को बचाने के लिए। तो उस केस में देखिए स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो सकती है। और सिंस देखिए रशिया को आज के समय सोल्जर्स की भी कमी महसूस हो रही है, ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि रशिया सीरिया से और रीजन से सोल्जर्स मंगाए या फिर नया ड्राफ्ट फिर से कॉन्स्क्रिप्शन कर सकते हैं, मतलब कि अपनी जनता से बहुत सारे जो आम इनके सिविलियंस हैं उनको ये कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू मिलिट्री पर्सनल। ये बिल्कुल हो सकता है आने वाले समय में। देखो vladimir putin के पास ऑप्शंस बहुत ज़्यादा लिमिटेड है, दुश्मन आपकी धरती के एक हज़ार किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर को कब्जा चुका है। आप इमेजिन करके देखो, इंडिया के केस में इमीडिएटली इस वक्त लोग पैनिक कर रहे होते हैं, मगर रशिया को कैसे भी करके अभी के लिए आप कह लो कोशिश कर रहा है कि सिचुएशन ये लोग वापस कंट्रोल कर ले। vladimir putin को कुछ बड़ा करना होगा और मुझे डर ये है कि इससे कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा बड़ी ना हो जाए और कंट्रीज यहाँ पे इन्वॉल्व ना हो जाए। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आने वाले समय में बहुत सी डेवलपमेंट्स आएंगी इससे related. I will keep on making updated videos, क्योंकि हो सकता है कि यहीं से यूरोप में एक लार्जर ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो जाए। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। देखिए हाल ही में दुनिया का सबसे प्राचीन कैलेंडर ढूंढा गया था, आपको बताना है कि किस देश में दुनिया का सबसे प्राचीन कैलेंडर खोजा गया है। ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, इजिप्ट, टर्की, ईरान या फिर भारत। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आज है StudyIQ की फ्रीडम सेल का आखिरी दिन। जी हाँ, आज रात 12 बजे ये सेल हो जाएगी खत्म। ये साल में देखिए सबसे बड़ी सेल होती है StudyIQ की, क्योंकि यहाँ पे आपको मिल रहा है अप टू 47% डिस्काउंट। तो आपको करना क्या है, सिंपली जाइए वीडियो के कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे आप यूपीएससी कोर्स परचेज कर सकते हैं StudyIQ का at a massive discounted price. रात को 12 बजे ये डिस्काउंट खत्म हो जाएगा। अगर मोबाइल फोन पे है StudyIQ की ऐप डाउनलोड कर लेना, हमेशा आपको ट्रेंडिंग में मिल जाएगी और यहाँ पे आप बाय कर सकते हैं ये कोर्स। बट ऑब्वियसली ये प्राइस जो यहाँ पर लिखा है, never ever pay this price. Use करिए यहाँ पर कोड PD10 और आप देखोगे प्राइस अपने आप गिरना शुरू हो जाएंगे। The prices will fall a lot and you will be able to save a lot of money. याद रखिएगा ये कोर्स आपकी हेल्प करेगा यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू में। 30 महीने की होगी यहाँ पर validity, you will get plenty of time. तो आपके पास अभी अगर मान लो समय है, आप चाहते हैं एक दो साल रुक के एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना यूपीएससी का with proper preparation, this course is for you. So use करिए कोड PD10, discount आपको हैवी मिलेगा। बाकी देखिए कोई और कोड यहाँ पे आप यूज करते हैं आपको Maximum Discount नहीं मिलने वाला। अगर आप यूज करते हैं code PD10, you will get the maximum discount possible. So save money by using the code. और इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.